MPK ग्रमादिय नहुता मिर्शा ने पूर्व सीम दिग्विजे सिंग को लेकर कहा कि दिग्विजे सिंग का राष्ट्री अध्यक्ष बनने का सपना अधूरा रह गया दिग्विजे सिंग बुजुर्ग नेता हैं वो किसी के साथ भी डांस कर सकते हैं अब फिटनेस का दौर है तो दिग्विजे सिंग को भी फिटनेस दिखानी पड़ेगी इस मौके पर उन्होंने कमलनाथ और राहुल गांधी की भारज जोड़ यात्रा पर भी निशाना साथा है ग्रमंदिन रोता मिर्शा ने कमलनाथ में निशाना साथते हुए कहा कि कमलनाथ को किसान और बेरोजगार से जूट बोलने के लिए खेद पत्र जारी करना चाहिए उन्होंने कहा उस समय के कॉंग्रेस के राश्टिय धक्ष से उन्होंने जूट बोलवाया राहुल गांदी नहीं कमलनाथ से किसानों का कर्ज और बेरोजगारों का रोजगार का वादा किया था राहुल मद्वदेश में आने से पहले किसान और नौजवानों से माफी मागे उन्होंने कहा राहुल गांदी यात्रा का धे पहले दिन से ही नहीं था बदलने का सवाज ही नहीं खड़ा होता वहीं उन्होंने दिगविजय सिंग के डांस पर कहा कि दिगविजय सिंग किसी के साथ भी डांस कर सकते हैं उनकी राष्ट्रिया ध्यक्ष बनने की मन्शा तो पूरी हुई नहीं अब राहुल की फिटनेस की बात पर वे डांस कर रहे और वैसे भी नए बचन पत्र को बनाने की जरूवत क्या है पुराने वाले बचन पत्र की तारीकें बदल दे बस किया तो उसमें भी कुछ नहीं है ना तो तारीक बदल दे काम चल जाएगा यात्रा का धे पहले दिन से ही नहीं था तो बदलने का प्रशनी पैदा नहीं होता है और मैंने जैसा का कि उन्हें खेद पत्र जारी करना चाहिए राहूल गांदी जी आ रहे हैं तो वही गोशना करके गई थे राश्टी अध्यक्ष थे यहाँ पर दस दिन में दो लाक किसान का माफ नहीं तो मुख्यमंत्री बदल देंगे राश्टी अध्यक्ष से जूट बलवा लिया हो तो पहले तो गुसने के पहले उनसे कारवाई करें और गुसने के पहले राहूल गांदी मद्यप्रदेश में किसान से माफी माँगे नोजवान से माफी माँगे बुजरगवार नेता हैं वो किसी के साथ भी डांस कर सकते हैं बैसा क्या चीज है ऐसा करते हुए बुजरगवार अच्छे भी लगते हैं चुकि राहूल गांदी जी ने फिटनेस क कभी हंटर से मार के कभी दौर लगा के कभी बस पर सीधे चड़के तो उनको भी फिटनेश तो दिखानी पड़ेगी यात्रा के प्रवारी है उनका सपना राष्टी अध्यक्ष बनने का धूल दूसरीत हो गया अब उनका अधूरा सपना है संतुष्टी मिल सकती है बैसा डा कर दो हला मचाने के लिए सत्र नहीं होते हैं और इसलिए उन्हें यह ध्यान रहे कि जो सत्र है एक बार तो कभी सार्थक चर्चा करके दिखाएं जब चर्चा की बात आती है तब हला करते हैं तब पलायन करते हैं मुक्ष मंत्री तक का तो भासन सुनते नहीं अपराधियों को बक्षा नहीं जाएगा रासुका की कारवाई की जाएगी इन अपराधियों के जमानत दरों के विरुद्ध भी कारवाई होगी अर्नर किलन्क शक्द का प्रियोग किया गया है पर ये दरसल पड़ोस की एक बच्ची को धीरु जाटब नाम का बच्चा दो साल पहले ले गया था अब उस बच्ची के भी बच्चा है इसमें वो अभी दिवाली के बाद से आया हुआ था तो उसके बाद में ये घटना घटी है साथ लोगों पर केस रेजिस्टर्ड हो गया है और जो मुख्य आरोपी है सुरेश जाटब गड़की का पिता उसको गिरफदार कर लिया गया विश्य संगान में आया था कल वाले वीडियों पर छे लोगों को गिरफदार कर भी लिया है और इन पर अब सक्त कारवाई करने का विचार है जो प्रमुक है उसमें उन पर रासुका की भी कारवाई कर रहे हैं और इस तरह की पुनरावत्ति नहो इस तरह के लोग जिन पर मुकदमे अधिक हैं जे वो को बाउंड ओवर किये गए हैं जिनकी जमानत हैं जिनने दियें इन से वसूली भी करेंगे और जमानतदारों से भी वसूली करेंगे और रासुका की कारवाई करेंगे आप देख रहे हैं दखल्यू